साथियो, हमारी सरकार 21 वी सदी में देश की उर्जा जरुरतों को ध्यान में रखते हुए अनेक शेत्रों में काम कर रही है पहले की सरकारों ने इसे प्रात्विक्तान नहीं दी थी देश में कैसे पावर सेक्टर को नजर अंदाज किया गया देश की उर्जा जरुरतों को नजर अंदाज किया गया इसका एक उदारण कल ही कानपूर में मुझे दिखाई दिया कल कानपूर में यहाँ पड़ेली के नवजबान है उनको इस बात बराबर समझ आएगी कल कानपूर में पन की पावर प्रोजेक के विस्तार का काम आरब हुआ है लेकिन साथियों आप यह जानकर हैरान नह जाओगे कि पन की प्रोजेक में चालीस चालीस पचास पचास साल पुरानी हो चकी मशीनों से काम लिया जा रहा था मशीने हाँ फले लगी थी कॉंग्रेश जैसा हाल था उस मशीनों का भी नतीजा यह था कि जो बिजली वहां बंड भी रही थी उसकी कीमत आ रही थी 10 रुपिये प्रती युनीट आज जब हम सावर उर्जा से 2 रुपिये 3 रुपिये प्रती युनीट बिजली की बात करते हैं तो सोचिए 10 रुपिये प्रती युनीट बिजली पैदा करके किसका भला हो रहा था लेकिन चल रहा था साथियों पहले की सरकारों के इसी रुपिये ने देश के पावर सेक्टर को खस्ता हाल कर दिया था देश के लोग वो दिन नहीं भूल सकते जब टीवी चैनलों पर ब्रेकिंग नूच चला करती थी कि प्रावर प्रांच में एक दो दिन का ही कोईला बचा है पावर सेक्टर की अववस्ता का ये वो दौर था जब ग्रीड फेल हो जाया करते थे राज्य के राज अंदेरे में डूब जाते थे भारत को अंतराश्टे स्तर पर सर्मिन की मैसूस करनी पड़ती थी देश के पावर सेक्टर को सुधारने के लिए इसलिए हमारी सरकार ने नई अप्रोच के साथ नई नित्यों के साथ काम किया हमने चार चीजों पर फोकस किया चार अलग अलग स्तरों पर काम किया प्रोड़क्शन ट्रांस्मिशन डिस्टिबिशन और कनेक्शन अगर production नहीं होगा, बिजिली का उत्पादन नहीं होगा, transmission, distribution, system मजबूत नहीं होगा तो connection की चाहे जितनी बाते कर ले जाए, गर-गर बिजिली नहीं पहुंची सकती है इसलिए 2014 में सरकार बनने के बाद हमने सबसे पहले बिजिली के production पर बढ़ाने पर जोड दिगा सौर उर्जा, पानी से बनने वाली उर्जा, कोईले से बनने वाली उर्जा और नुक्लिय पावर सभी से उत्पादन बढ़ाने की चाहते दिशा में काम शुरू हुआ जिस कोईले के आवंटन में बेश में करोडों का गोटाला हुआ था उसी कोईले की निलामी के लिए हमारी सरकार ने देश को एक पार दर्शी और आधुनी की ववस्ता दी बारत की उर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करते समाएं हमने 2022 तक 175 गीगावर्ड क्लीन अनर्जी के उत्पादन चमता जोडने का लक्ष भी रखा इस लक्ष पर चलते हुए अब तक 75 गीगावर्ड रिन्य और्बन अनर्जी की चमता जोड़ी भी जा चुकी है साथ योज सरकार ने बिजली टांस्मिशन के छेत्र में भी इन्वेस्टमेंट बढ़ काफी बढ़ाया जिसकी वज़े से देश के टांस्मिशन डेस्वर्ड में बहुत तेजी से वृद्धी हुई है इसके कारण नकैवला देश को सुरक्षीत और संतुलित गिरीड उपलब्द हुए है बलकि हमने वन नेशन वन गिरीड का सपना पूरा किया है और अब हम सौर उर्जा के माध्यम से और सपना भाईयों बैनों मैं कभी छोटे सपने देखता नहीं और छोटे काम करता नहीं हमारा सपना है वन वर्ल वन सन वन ग्रीड एक दुनिया एक सुराज एक बवस्ता वन वर्ल वन सन वन ग्रीड और कभी ने कभी ये साकार होने वाला है